हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक अनदर वीडियो दोस्तो अभी बज़ें सुबह के दस घर पे खाना बनके रेडी हो चुका है तो आज खाने में क्या-क्या बना है मैं आपको डिरेल से बताता हूं देखे दोस्तों यह जो है सब्जी है यह बूंदी का रहता है यह दई है यह सल के दूस्तों साधा खाना है दोस्तों यह बूंदी गार्म गर्म सताथी नहीं आपका दोस्तों यह आपका सेलाध हो गया ठीक है सलाध में कोनियन है टमेटों यह आपका जो है दई का रहता हुआ है इसमें जीरा जो है डाल दिया गया है पीस करके ठीक है तो यह आद दो हम खाने वाले और दोस्तो कोशिस कीजिए कि गाहों का देशी खाना होता है, simple साधा खाना होता है, वहीं खाईए, ज़्यादा मिर्च मसालिया आपको बताई दोस्तों, यह आपको tasty तो लगते हैं, बट यह आगे जाके आपके सिरी के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक होते हैं, और आगे जाके कोई न कई कोई न कोई बीमारिया जो है आपके सिरी में पैदा करते ही करते हैं, तो जितना साधा simple खाना आप खाऊगे, उतने आप healthy रहोगे, आपके सिरी इतना मजबूत रहेगा, तो यह ज़्यादा चटपटी चीज़े वह छोड़ो, simple साधे खाने पर आओ, जिससे आप healthy रहो, और बीमारिया तो मैं यही रिक्मेंट करूँगा दोस्तों कि जो गाओं की देशे लोग होते हैं, उनकी जो health होती है, उनकी health की पिछे पैसे यही होता है, कि ज़्यादा अटपटी चीज़े नहीं खाते हैं, और सहर के लोगों को आपको पता ही है, कहीं पर सुगर है, कहीं बीपी है, कह हैं कुछ है, हर घर में बीमारियां दोस्तों, सुबह ऐसे हम डेली मेडिशन दे लोग खाते हैं, ठीक हैं, क्योंकि एक्टिविटी तो हो गई, खतम, ठीक है, और अब जो है, यही है, कि खाते मालब की ज़्यादा हो, फिर डाइजेस्टन को होता नहीं है, तो वो चीज़ कि बिल्कु साधा खाना काईए, और जो है, है, तो इस वीडियो के मादव से यही था, एक छोटा मैसे देना था, कि वेज़ेखो, यह जो है, जैसे हम गाउं से बिलोग करते हैं, तो ऐसे साधा खाना खाते हैं, तो आप भी जो है, सिंपल डाइट पर होगे, तो अच्छा रहेगा, और अगर आपको मेरी वीडियो पसना रही है, तो प्लीज प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सिस्काइब जरू कीजिए, थेंक्स पर आचिंग, धन्नेवाद,